हे गाइस वेलकम और welcome back to my YouTube channel. तो गाइस आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं उत्तराखंड करंट अफेयर से एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक जो कि है उत्तराखंड बजट 2023-24। तो इससे संबंधित जितने भी इम्पोर्टेंट MCQs बन सकते हैं जो कि हमारी Ukpsc की परीक्षाओं के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, तो वो मैंने यहाँ पर सिलेक्टेड क्वेश्चन तैयार किए गए हैं। तो यहाँ पर कोई भी आपका फालतू ऐसा क्वेश्चन नहीं है जो कि आपका एग्जाम पर्पज़ से इम्पोर्टेंट नहीं है। तो इस वीडियो में आपको देखने के लिए मिलेंगे 25 प्लस MCQs, जिसमें मैंने साथ ही साथ अन्य तथ्यों को भी फोकस में रखा है ताकि आपके जो Ukpsc के एग्ज़ाम होते हैं तो उनसे संबंधित जितने भी यहाँ पर उत्तराखंड बजट के क्वेश्चन बन सकते हैं तो वो भी इस वीडियो में कवर हो जाए। तो फ्रेंड्स, ये एक सिंगल वीडियो है जिसमें मैंने उत्तराखंड के बजट को का पूरा सार यहाँ पर MCQs के रूप में लिया है। तो आप वीडियो को ध्यान से देखना और चलिए हम शुरू करते हैं आज का पहला प्रश्न, जिसमें कि हमसे पूछा गया है उत्तराखंड बजट 2023-24 की थीम क्या थी। तो देखिए इसकी थीम क्या थी, आप ऑप्शंस देख लीजिए, मैं आपको डायरेक्ट आंसर बताती हूँ। इसका राइट आंसर जो है वो है ऑप्शन डी, जिसमें कि है सबका साथ, सबका विकास और सबका प्रयास। तो ये है हमारे उत्तराखंड 2023-24 की इस बार की थीम, तो ज़रूर याद रखिएगा इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं, उत्तराखंड बजट 2023-24 का उद्देश्य क्या था। तो थीम और उद्देश्य जो है अलग-अलग होता है। थीम एक टैगलाइन टाइप की होती है किसी भी योजना की या फिर किसी भी नए आपकी नीतियों की, ठीक है। तो उद्देश्य यहाँ पर हमसे पूछा गया है, यानी कि लक्ष्य क्या रखा गया है, इस बजट से हमें क्या प्राप्ति होगी। तो देखिए राइट आंसर इसका होगा ऑप्शन बी, जिसमें कि बोला गया है 2025 तक उत्तराखंड को सर्वश्रेष्ठ राज्य बनाया जाएगा। तो ये है इस बार के बजट का हमारा जो है उद्देश्य। क्वेश्चन नंबर थर्ड है हमारे पास, उत्तराखंड बजट 2023-24 का फोकस किस पर है। तो देखिए जब भी बजट जारी होता है तो सरकार का किसी विशेष वर्ग पर अधिक फोकस दिखाया जाता है, तो वही हमको यहाँ पर बताना है कि उत्तराखंड बजट 2023-24 का इस बार फोकस किस पर रहा। तो देखिए अब यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, जिसमें कि बोला गया है युवा शक्ति, रोजगार और निवेश पर, ठीक है। तो ये उत्तराखंड बजट का फोकस है। अब हमसे फोर्थ क्वेश्चन पूछा गया है, बजट 2023-24 कब और कहाँ पेश किया गया। तो इस क्वेश्चन में आपको दो क्वेश्चंस देखने के लिए मिल रहे होंगे, कब और कहाँ। ये आपसे अलग-अलग सेपरेट क्वेश्चन बनाकर भी पूछा जा सकता है। तो देखिए राइट आंसर इसका क्या होगा, कब हुआ, 15 मार्च 2023 को हुआ, और कहाँ हुआ, गैरसैंण में हुआ, ठीक है। गैरसैंण जो कि हमारे उत्तराखंड की ग्रीष्मकालीन राजधानी है, तो यहाँ पर भी विधानसभा भवन है। तो उत्तराखंड जो ऐसा राज्य है जहाँ दो विधानसभा भवन है, एक आपका देहरादून में है और एक आपका गैरसैंण में है। तो बजट हमारा जो पेश हुआ वो हुआ 15 मार्च 2023 गैरसैंण में।
तो अब आते हैं हम क्वेश्चन नंबर फिफ्थ पर, जिसमें से हमसे पूछा है उत्तराखंड के वित्त मंत्री कौन है। तो राइट आंसर इसका हो जाएगा प्रेमचंद्र अग्रवाल। और ऊपर जो धन सिंह रावत लिखा है वो हमारे शिक्षा मंत्री हैं, सतपाल महाराज हमारे पर्यटन मंत्री हैं और पुष्कर सिंह धामी कौन है, हमारे मुख्यमंत्री हैं। तो इसका राइट आंसर क्या है, प्रेमचंद्र अग्रवाल, जो कि उत्तराखंड के वर्तमान वित्त मंत्री है। अब ये क्वेश्चन मैंने यहाँ पर इसलिए चूज़ किया है क्योंकि आपसे बजट से संबंध रखते रखते हुए ये पूछा जा सकता है कि इस बार का जो बजट है वो किसके द्वारा पेश किया गया। तो किसके द्वारा पेश किया गया, उत्तराखंड के वित्त मंत्री प्रेमचंद्र अग्रवाल जी के द्वारा उत्तराखंड बजट 2023-24 को पेश किया गया। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, उत्तराखंड 2023-24 कुल बजट कितना है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये बेसिक सा क्वेश्चन है, बजट जारी हुआ है, बजट पेश हुआ है, तो आपसे पूछा जा सकता है कि बजट कितना है टोटल। तो टोटल बजट देखिए सतहत्तर हज़ार चार सौ सात दशमलव जीरो आठ करोड़ रुपए यहाँ पर बजट जो है टोटल पेश हुआ है। तो इतना बजट है आप, तो इसको भी आपको याद रखना है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, उत्तराखंड 2023-24 के कुल बजट में पिछले साल की तुलना में कितनी वृद्धि की गई है। तो ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है एग्जाम्स में कि जो पिछले साल का बजट है और इस साल का बजट है उन दोनों के बीच में कितने परसेंट की वृद्धि हुई है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा अठारह दशमलव जीरो पाँच प्रतिशत की यहाँ पर जो है वृद्धि हुई है, यानी कि पिछले साल से अधिक बजट इस बार दिया गया है। क्वेश्चन नंबर एट्थ हमारे पास है, राज्य सरकार को सर्वाधिक आय की प्राप्ति कहाँ से होती है। तो फ्रेंड्स सर्वाधिक आय, ये हमारा क्वेश्चन आपसे पटवारी एग्ज़ाम में भी पूछा गया था जब वह एग्ज़ाम 8 जनवरी को हुआ था। तो इस क्वेश्चन को इस तरह से पूछा गया था कि जो उत्तराखंड सरकार है उसके पास सबसे अधिक जो आय होती है वो किस, किस क्षेत्र से होती है। तो वो बजट से ही एक क्वेश्चन बना था जब हमारा बजट 2022-23 पेश हुआ था। तो इस बार जो सर्वाधिक आय की प्राप्ति हुई है वो मोस्टली जो उत्तराखंड की आय है वो केंद्रीय अनुदान पर निर्भर करती है, यानी कि उत्तराखंड की खुद की जो इनकम है वो हमारे केंद्र द्वारा दिए गए दान से बहुत ज़्यादा कम है। जितने भी हमारे पास राज्य के कर आते हैं, टैक्स आते हैं, या फिर लोक लेखाशुदा राज्य अंश होता है हमारे पास, या फिर हमारे जो उत्तराखंड की टोटल इनकम है वो बहुत ज़्यादा कम है, इसलिए केंद्र द्वारा हमें दान दिया जाता है जो कि हमारी आय जो है सर्वाधिक आय की प्राप्ति यहाँ से होती है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य सरकार का सर्वाधिक व्यय किसमें होता है। व्यय का मतलब होता है खर्च, यानी कि हमारा सबसे ज़्यादा खर्चा किसमें होता है, राज्य सरकार सबसे ज़्यादा खर्च किसमें करती है। तो यहाँ पर ऑप्शंस है और राइट आंसर क्या हो जाएगा, वेतन भत्तों में। तो देखिए वेतन भत्ते यानी कि जो भी गवर्नमेंट सेवा में है, गवर्नमेंट जॉब में है, तो उनको वेतन दिया जाता है, भत्ते दिए जाते हैं।
और जो भी वो अपने प्राइवेट जो भी लोग रखते हैं तो उनको मजदूरी दी जाती है। तो यही होता है वेतन भत्ता, तो इसको कहते हैं वेतन भत्ता। तो इसलिए कभी कभार जो है वेतन में देरी भी हो जाती है, क्योंकि हमारी जो उत्तराखंड की इनकम है वो इतनी ज़्यादा नहीं है और वो केंद्रीय अनुदान पर निर्भर करती है, इसलिए जो सर्वाधिक व्यय है वो किस पर है? वेतन भत्तों पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य सरकार को न्यूनतम आय की प्राप्ति कहाँ से होती है? अभी हमसे पूछा गया था कि सर्वाधिक आय की प्राप्ति कहाँ से होती है, तो सर्वाधिक आय की प्राप्ति तो हमें केंद्रीय अनुदान से होती है, लेकिन अब हमसे पूछा गया है कि न्यूनतम आय, सबसे कम आय हमें कहाँ से मिलती है? लोक ऋण से मिलती है। लोक ऋण यानी कि जो भी उधार होता है तो उसमें जो भी ऋण होता है, ऋण बकाया होता है, तो उसमें सबसे कम हमें पैसा मिलता है राज्य सरकार को। अब आता है क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ, जिसमें कि पूछा गया है राज्य सरकार को न्यूनतम व्यय खर्चा किसमें होता है? सबसे अधिक खर्चा किसमें होता है? वेतन भत्तों में होता है। अब हमसे पूछ लिया गया सबसे कम खर्चा ऐसे किस क्षेत्र में होता है, तो ये देखिए राइट आंसर होगा इस ऑप्शन बी, सहायक अनुदान। अब सहायक अनुदान का मतलब क्या है? सहायक अनुदान का मतलब है जब जैसे कोई भी आपातकालीन स्थिति होती है तो उत्तराखंड जब किसी को भी सहायता देता है, जैसे दान कर देता है, सहायता देता है, ठीक है, या फिर किसी चीज़ को गिफ्ट कर देता है, तो उसे कहते हैं सहायक अनुदान, जो कि उत्तराखंड सबसे कम करता है। इसीलिए सबसे कम खर्चा कहाँ आता है? सहायक अनुदान में। अब देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ हमारे पास है, भारत का बजट 2023-24 कब पेश किया गया? तो देखिए अभी हमारे बजट की बात हो रही है तो भारत का बजट भी जो है आपसे पूछा जा सकता है, क्योंकि उत्तराखंड और भारत का बजट दोनों ही पेश किए गए हैं, तो सभी के बजट पेश हुए हैं, तो भारत का जो हमारा देश है उसका बजट भी आपको पता होना चाहिए कि वो कब पेश किया गया। तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा एक फरवरी 2023 को, एक फरवरी 2023 को भारत का बजट पेश किया गया। और वह किसके द्वारा पेश किया गया यह भी आपसे पूछा जा सकता है, क्योंकि मैंने ये MCQ नहीं डाला है कि वो किसके द्वारा पेश किया गया, तो आपको पता होना चाहिए हमारे वित्त मंत्री कौन है, निर्मला सीतारमण। तो निर्मला सीतारमण के द्वारा ही बजट पेश किया गया, ठीक है। तो वित्त मंत्री द्वारा बजट पेश किया जाता है, तो भारत का बजट किया गया निर्मला सीतारमण के द्वारा। और उत्तराखंड से पूछते हैं तो उत्तराखंड का बजट पेश किया गया प्रेमचंद्र अग्रवाल जी के द्वारा। अब आते हैं हम क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर, जिसमें पूछा गया है भारत बजट 2023-24 में कितने बिंदुओं पर फोकस किया गया है। कितने बिंदुओं पर फोकस किया गया है? तो राइट आंसर होगा सात बिंदुओं पर फोकस किया गया है, जिनको सप्तऋषि बिंदु के नाम से भी जाना जाता है। तो इसी से आपसे एक क्वेश्चन भी बना था, जो कि आपके कनिष्ठ सहायक की जो हाल ही में एग्जाम हुआ था, तो उसमें भी क्वेश्चन आया था, जो कि सप्तऋषि बिंदुओं पर ही आधारित था।
अब देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन जिसमें पूछा गया है, भारत बजट 2023-24 सप्तऋषि बिंदुओं में कौन सा बिंदु शामिल नहीं है? तो बिल्कुल यही क्वेश्चन आपका जो है कनिष्ठ सहायक के एग्जाम में पूछा गया था, जो मैंने यहाँ पर रखा है, क्योंकि ये एक, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि सात बिंदुओं का भारत के बजट में जिक्र हुआ है, तो उससे यही क्वेश्चन बन सकते हैं कि कौन सा इसमें बिंदु शामिल है और कौन सा नहीं है। तो यहाँ पर हमें बताना है कि कौन सा बिंदु उसमें शामिल नहीं है। तो मैं वीडियो के एंड में आपको सप्तऋषि जो बिंदु हैं वो सातों बिंदु आपको दिखा दूंगी। अभी फ़िलहाल इसका जो राइट आंसर है महिला सशक्तिकरण पर बल, जो कि भारत के बजट बजट में शामिल नहीं किया गया है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन हमारे पास है, उत्तराखंड बजट 2023-24 का सबसे बड़ा भाग किस क्षेत्र में व्यय हुआ है? तो देखिए इसकी भी लिस्ट मैं आपको जो है इस वीडियो के एंड में दिखा दूंगी कि कितने जो कौन सा क्षेत्र है जहां सबसे अधिक हुआ है, कौन सा क्षेत्र है जहां सबसे कम व्यय हुआ है। सभी का मैं टोटल आंकड़ों के साथ आपको दिखा दूंगी। अभी देखो इसमें पूछा गया है कि सबसे बड़ा भाग किस क्षेत्र में खर्च किया गया है इस बार के उत्तराखंड बजट में। तो राइट आंसर इसका क्या होगा? शिक्षा, खेल और युवा कल्याण में। ठीक है, युवा युवा शक्ति जो है इस बार के बजट का फोकस क्षेत्र है, इसीलिए राइट आंसर भी क्या होगा? शिक्षा, खेल और युवा कल्याण में। अब हमसे पूछा गया है जस्ट इसका अपोजिट क्वेश्चन, जिसमें बोला गया है उत्तराखंड बजट 2023-24 का सबसे कम भाग जो है वो किस किस क्षेत्र में व्यय हुआ है, सबसे कम बजट किसके लिए रखा गया है, तो वो यहाँ पर पूछा गया है। सबसे पहला ऑप्शन जो है औद्यानिक विकास ही इसका राइट आंसर होगा। औद्यानिक विकास का मतलब होता है गार्डनिंग। ठीक है, गार्डनिंग जो होता है पेड़ पौधे लगाना, तो इसमें सबसे कम भाग व्यय हुआ है। अब हम देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, इसमें पूछा गया है लोक सेवा आयोग की तैयारी के लिए सहायता राशि, यानी कि उत्तराखंड का जो भी बच्चा या युवा जो है अगर यूपीएससी का प्रीलिम्स क्लियर करता है तो उसको आगे मेंस की तैयारी के लिए कितने रुपए की सहायता राशि दी जाएगी, तो यहाँ पर क्वेश्चन बना है। अब देखिए ऑप्शन बी पचास हज़ार यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, इसको भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर एटीन में पूछा है जी ट्वेंटी सम्मेलन के लिए कितनी राशि का प्रावधान है। तो जी ट्वेंटी करंट का टॉपिक है, तो इसीलिए यहाँ से बजट से भी क्वेश्चन बना है। तो जी ट्वेंटी के लिए यहाँ पर टोटल देखिए कितना प्रावधान लिया गया है, राइट आंसर हो जाएगा सौ करोड़ का। तो जी ट्वेंटी सम्मेलन के लिए सौ करोड़ रुपए की धनराशि का प्रावधान है। अब आते हैं हम क्वेश्चन नंबर नाइनटीन पर, जिसमें हमसे पूछा है उत्तराखंड की अर्थव्यवस्था का आकार कितना है। तो देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा 3.02 लाख करोड़ रुपए की जो है उत्तराखंड की टोटल अर्थव्यवस्था है।
तो आपका यही राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में पूछा है, उत्तराखंड विकास दर 2022 कितनी रही? क्योंकि आपका जो है विकास दर मापी जाती है एक साल पहले की टोटल करके उसको मापा जाता है कि कितना विकास उत्तराखंड में विकास की दर दर यानी कि रेट, उत्तराखंड का जो डेवलपमेंट रेट है वो कितना रहा है? तो राइट आंसर होगा seven point zero nine percent. Question number twenty one में हमसे पूछा है, उत्तराखंड में प्रति व्यक्ति आय पीसीआई आप जानते होंगे पर कैपिटा इनकम इसकी फुल फॉर्म होती है, तो वो कितनी है 2022 की? तो ऑब्वियसली 2022 इसलिए पूछा गया है क्योंकि अभी 2023 चल रहा है और साल का अंत में उसका निचोड़ लिया जाता है कि प्रति व्यक्ति आय कितनी है। तो यहाँ पर सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, दो लाख तैंतीस हज़ार। तो उत्तराखंड की जो प्रति व्यक्ति आय है वो दो लाख तैंतीस हज़ार है, ठीक है। और पिछले साल जो है इसकी प्रति व्यक्ति आय थी एक लाख छियानवे हज़ार। तो आप देख सकते हो 2021 में जो प्रति व्यक्ति आई थी वो एक लाख छियानवे हज़ार है और अभी करंट में दो हज़ार दो हज़ार बाईस में आपकी दो लाख तैंतीस हज़ार है। तो इसका मतलब पिछले साल से प्रति व्यक्ति आय में भी वृद्धि हुई है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू में हमसे पूछा गया है, उत्तराखंड अर्थव्यवस्था के किस क्षेत्र का योगदान सर्वाधिक है? मतलब उत्तराखंड की इकोनॉमी इकोनॉमी में सबसे ज़्यादा जो योगदान है वो किस फील्ड ने दिया है? तो देखिए तीन टाइप के फील्ड होते हैं, प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीयक क्षेत्र और तृतीयक क्षेत्र। तो इन तीनों में से अलग-अलग कैटेगरी के लोग होते हैं, अलग-अलग कैटेगरीज इसमें रखी गई है कि कौन सा कार्य किस वाले क्षेत्र में आएगा। तो पहले मैं आपको बता देती हूँ कि ये क्षेत्र जो हैं वो कैसे विभाजित किए गए हैं। सबसे पहला जो प्राथमिक क्षेत्र होता है वो आपका कृषि से संबंधित क्षेत्र होता है, कृषि से संबंधित क्षेत्र होता है और इसमें 12.36 परसेंट का जो है योगदान होता है। फिर आता है आपका द्वितीय क्षेत्र जो कि विनिर्माण क्षेत्र होता है। विनिर्माण का मतलब होता है आपका मैन्युफैक्चरिंग। तो मैन्युफैक्चरिंग क्षेत्र से 46.21 परसेंट का योगदान होता है। और तृतीय क्षेत्र जो है वो सेवा क्षेत्र कहलाता है, यानी कि जो नौकरियाँ होती हैं तो वो सेवा क्षेत्र के अंतर्गत आती है और 41.43 परसेंट का योगदान इसमें रहा है। तो आप देख सकते हैं तीनों के मैंने आपको बता दिए। तो उत्तराखंड अर्थव्यवस्था में सबसे अधिक योगदान किसका है? विनिर्माण क्षेत्र का। विनिर्माण मतलब कि मैन्युफैक्चरिंग, और विनिर्माण क्षेत्र आता है द्वितीय क्षेत्र के अंदर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री में पूछा है कृषि किस क्षेत्र के अंतर्गत आता है? तो अभी मैंने आपको इसका राइट आंसर बता ही दिया है, प्राथमिक क्षेत्र होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर में हमें क्या करना है? जिलों का मिलान करना है एरोमा वैलियों से, ठीक है। तो एरोमा वैलियाँ जो है बनाई जाएंगी उत्तराखंड में, तो ये छः वैलियाँ ऐसी है जो कि छः जिलों में बनाई जा रही हैं। तो उसको भी आपको याद रखना है कि कौन सी वैली कहाँ पर बनाई जाएगी। तो देखिए अब मैं राइट आंसर आपको बताते जाती हूँ। मैंने यहाँ पर कोई कूट नहीं बनाया है जिसमें कि आप बताओ कि ऑप्शन ए का कूट सही है या बी का सही है। आपको सीधे अपने मन में सोचना है कि कौन सा किससे मैच करेगा।
तो सबसे पहला हमारा जो हरिद्वार है, हरिद्वार में लेमन लेमन ग्रास और मिंट वैली बनाई जाएगी, ठीक है। फिर आता है हमारा पिथौरागढ़। पिथौरागढ़ में तिमूर वैली, जिससे कि तिमूर जिसकी चटनी बनती है, तो वो वाली वैली, वैली यानी कि घाटी, ठीक है, वैली बनाई जाएगी। फिर आते हैं नैनीताल और चंपावत। नैनीताल और चंपावत दोनों में सेम ही बनाई जाएँगी, जो कि सिनामन वैली है। फिर आता है उधम सिंह नगर। उधम सिंह नगर में मिंट वैली बनाई जाएगी। फिर आता है लास्ट पौड़ी गढ़वाल, तो पौड़ी गढ़वाल में लेमन ग्रास वैली। तो इस तरह से इनका मैचिंग होगा, आप इसको नोट भी कर लीजिए। अब आते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन 25 पर, जिसमें हमसे पूछा गया है जोशीमठ राहत कार्यों के लिए तय धनराशि कितनी है। तो जोशीमठ जो राहत कार्य हैं वो आपका करंट का एक टॉपिक हो जाता है, क्योंकि जोशीमठ में जो त्रासदी हुई है तो उससे संबंधित क्वेश्चन बन सकते हैं। ये यूपीएससी के एग्जाम्स में भी इससे काफ़ी क्वेश्चन आए थे, ऐसे राइटिंग आया था जोशीमठ के ऊपर, तो हमसे भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो देखिए हज़ार करोड़ रुपए जो है जोशीमठ राहत कार्य के लिए धनराशि तय की गई है। क्वेश्चन नंबर 26 में हमसे पूछा है लखवाड़ परियोजना जो कि यमुना नदी पर है, ठीक है, यमुना नदी पर है, ये देहरादून टिहरी के अंतर्गत आती है। तो यमुना लखवाड़ जो परियोजना है उसके लिए आवंटित धनराशि कितनी है? तो राइट आंसर इसका हो जाएगा 500 करोड़ रुपए। अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन जिसमें पूछा गया है वित्त मंत्री प्रेमचंद अग्रवाल द्वारा कौन सी बार बजट पेश किया गया। तो ये भी एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि उनके द्वारा दूसरी बार बजट पेश किया गया है, तो इसको भी आपको ध्यान में रखना है। तो अब हम देख लेते हैं कुछ महत्वपूर्ण तथ्य जो कि मैंने MCQ के रूप में नहीं लिखे हैं, बल्कि अलग से आपको बताने की कोशिश की है। तो इम्पोर्टेंट नोट्स यहाँ पर हैं जिनको आप नोट भी कर सकते हो या फिर स्क्रीनशॉट ले सकते हो। वैसे तो मैं आपकी जो वीडियो अपलोड होती है तो उसके बाद कम्युनिटी पोस्ट में अपने जो भी नोट्स हैं उसको फ़ोटो के रूप में शेयर कर देती हूँ, तो आप उसका भी वेट कर सकते हो। सबसे पहला है हमारा देखो अनुपूरक बजट। तो अनुपूरक बजट जो है अर्थव्यवस्था से एक टर्म आपसे बजट से पूछ लिया जा सकता है कि अनुपूरक बजट किसे कहते हैं। अनुपूरक बजट क्या होता है, जब हमारे जो मेन बजट होता है तो उसकी धनराशि अगर हमारी कम पड़ जाती है तो उस उसके लिए अनुपूरक बजट निकाला जाता है। तो इसकी परिभाषा है जब किसी विभाग को बजट सत्र में आवंटित की गई धनराशि कम पड़ जाती है तो ऐसे में राज्य सरकारें वित्तीय वर्ष खत्म होने से पहले ही अनुपूरक बजट ले आती है। ठीक है, धनराशि कम पड़ जाने के लिए अनुपूरक बजट निकाला जाता है। अब आते हैं हम सप्तऋषि बिंदु पर, जिस पर हमने एक बार बात करी वीडियो में, जिसमें मैंने आपको बताया कि जो कनिष्ठ सहायक का एग्ज़ाम था उसमें भी यहाँ से एक क्वेश्चन बना था। तो वो क्यों बना था, क्योंकि जो इस बार का भारत का बजट था उसमें सात बिंदु बिंदु जो थे वो विशेष फोकस पर थे, जिनको कि सप्तऋषि नाम दिया जा रहा था। तो हमें सातों बिंदु के नाम याद होने चाहिए कि कौन-कौन से बिंदु हमारे बजट के अंदर रखे गए हैं। तो याद रखिएगा ये भारत का बजट की बात हो रही है।
पहला बिंदु हमारा है मानव पूंजी पर में निवेश पर जोर। मानव पूंजी के अंतर्गत शिक्षा से संबंधित चीज़ें आ जाती है। फिर आता है हमारा समावेशी विकास के तहत अंतिम छोर तक खड़े व्यक्ति तक विकास पहुंचाना और उसको नए अवसर के लिए प्लेटफॉर्म देना। फिर आता है स्वास्थ्य सुविधा देना, पूंजीगत व्यय में सार्वजनिक संपत्ति का संवर्धन एवं संरक्षण करना। फिर है निर्बाध एवं सुरक्षित संयोजकता, प्रौद्योगिकी एवं आधुनिक विकास और लास्ट है हमारा इकोलॉजी एवं इकोनॉमी में संतुलन। तो देखिए यहाँ से क्वेश्चन बना था कनिष्ठ सहायक में, जिसमें पूछा गया था कि कौन सा बिंदु सप्तऋषि बिंदु के अंतर्गत नहीं आता है। तो राइट आंसर आपका महिला सशक्तिकरण था, क्योंकि देख सकते हो आप सातों बिंदु में कहीं पर भी महिला सशक्तिकरण का जिक्र नहीं हुआ है। अब देख लेते हैं हम इस डायग्राम से कुछ समझ लेते हैं जिसकी हमने MCQs में बात कर ली है। तो ये मैंने अपने समझने के लिए बनाया था, तो एक बार आपके साथ भी ये शेयर कर देती हूँ। तो देखिए यहाँ पर बताया गया है कि रुपया आता है, केंद्र सरकार को रुपया आता है। अभी मैंने जब आय और व्यय की बात करी थी कि हमारे पास सबसे अधिक आय कहाँ से होती है और सबसे कम आय कहाँ से होती है, सबसे अधिक व्यय कहाँ से होता है और सबसे कम, कम व्यय कहाँ से होता है, तो वो यहीं से क्वेश्चन बनते हैं। रुपया आता है यानी कि राज्य सरकार के पास रुपया किन किन जगहों से, किन किन क्षेत्रों से आ रहा है। तो आपसे जनरली यही पूछा जाएगा कि सबसे अधिक जो रुपया है वो कहाँ से आ रहा है। तो आप ग्राफ में देख सकते हो सबसे अधिक कौन सा है, 27%, और यहाँ पर 27% के अंतर्गत क्या आता है, केंद्र सरकार से जो सहायता अनुदान दिया जाता है, जो कि आपके पटवारी एग्जाम में भी पूछा गया था, तो वो यहीं से क्वेश्चन बना था। ठीक है, आपसे सबसे कम भी पूछा जा सकता है, तो आप देख सकते हो सबसे कम कौन सा दिख रहा है आपको, परसेंटेज से आप अंदाजा लगाओ, ऋणों एवं अग्रिम की वसूली, तो यहाँ पर वो है जो कि मैंने स्काई ब्लू कलर से थोड़ा दिखाया गया है, तो zero point one zero percent जो कि किससे आता है, ऋणों एवं अग्रिम की वसूली से। तो इससे इतना ही क्वेश्चन बन सकता है। फिर आते हैं हम रुपया जाता है, रुपया जाता है का मतलब होता है खर्च होता है। तो उत्तराखंड सरकार से बाहर जो रुपया जा रहा है वो कैसे हो रहा है, तो इस हम डायग्राम के माध्यम से देख सकते हैं। सबसे ज़्यादा जो रुपये में खर्च हो रहा है वो क्या हो रहा है, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा अदर, अन्य व्यय, ठीक है, अन्य व्यय, लेकिन अन्य व्यय को नहीं मानेंगे क्योंकि अन्य व्यय के अंतर्गत बहुत सी चीज़ें आ सकती हैं जिनको हम अलग अलग कैटेगरी में विभाजित नहीं कर सकते और साफ साफ नहीं बता सकते कि वो जो अदर खर्चा है वो किस चीज़ का खर्चा है। ठीक है, वो कुछ भी हो सकता है, इमरजेंसी के रूप में हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। लेकिन हमें यहाँ पर देखना है कि सबसे अधिक जो खर्चा हो रहा है वो हो रहा है वेतन भत्ते में। तो आपको ये MCQ के रूप में भी मैंने दिया था, सबसे अधिक खर्चा कहाँ होता है उत्तराखंड सरकार का, वेतन भत्ते में, मजदूरी आदि में देने में हो जाता है। तो ये ब्लैक वाला पोर्शन उसी के लिए है। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन बनता है कि सबसे कम खर्चा कहाँ होता है। सबसे कम खर्चा आपको दिख रहा होगा, देखिए 6.24 यानी कि सहायक अनुदान, जो कि मैंने आपको बताया कि अगर जो राज्य सरकार होती है वो किसी को सहायता देती है या फिर कोई दान दे देती है, गिफ्ट दे देती है, तो उसको हम कहते हैं सहायक अनुदान, जो कि वो सबसे कम देती है। इसलिए सबसे खर्च कम जो खर्चा होता है वो इसी क्षेत्र में होता है। तो आई होप आपको इस तरह से ये डायग्राम के माध्यम से इतना समझ में आ गया होगा कि रुपया आता और जाता कैसे है।
अब इसके बाद साथ साथ में हम एक नज़र इस पर भी देख लेते हैं कि जो उत्तराखंड का बजट है वो सबसे अधिक किसके लिए पेश किया गया है और सबसे कम जो है किसके लिए तय किया गया है। जो जिससे कि मैंने एक क्वेश्चन बनाया था आपका कि उत्तराखंड बजट 2023-24 में सबसे अधिक जो राशि है वो किस क्षेत्र के लिए तय की गई है, तो उसका राइट आंसर आपने बताया था शिक्षा, खेल और युवा कल्याण के लिए, क्योंकि दस हज़ार चार सौ उनसठ करोड़ रुपए इस चीज़ के लिए तय किए गए हैं, जबकि हमारा जो बजट, टोटल बजट कितना है, सतहत्तर, ऐसे ही है ना। तो देखिए आपसे इसी तरह से क्वेश्चन यहाँ पर बन सकता है। सबसे कम भी आपसे पूछा जा सकता है। सबसे कम मैंने पूछा था आपसे तो औद्यानिक विकास यानी कि गार्डनिंग के क्षेत्र में 815 करोड़ रुपए, ठीक है। तो इस तरह से आपसे क्वेश्चन बन सकते हैं। शिक्षा और खेल के लिए सबसे अधिक, स्वास्थ्य के लिए सेकंड नंबर पे, फिर थर्ड नंबर पे आता है पेयजल, आवास, नगर विकास, फिर आता है कृषि, श्रम एवं रोजगार, ग्राम्य विकास, सिंचाई, ऊर्जा, लोनिवि, उद्योग, परिवहन, पर्यटन, पशुपालन और लास्ट में आता है औद्यानिक विकास, ठीक है। अब देखिए जो उत्तराखंड बजट है उसकी कुछ बड़ी बातें हैं जो कि मैंने आपको आ, कुछ नोट्स में भी बता दी हैं। तो लोक सेवा आयोग की तैयारी के लिए मैंने आपको बताया था पचास हज़ार रुपये का प्रावधान है। बजट में युवा शक्ति पर विशेष फोकस किया गया है, ये भी मैंने आपको बता दिया। मुख्यमंत्री प्रतिभा प्रोत्साहन के लिए ग्यारह करोड़ का प्रावधान है, इसको आप याद रखना। भर्तियों में घोटाला करने वालों के खिलाफ कड़े कानून बनाए गए हैं और आपका जो एनसीसी कैडेट का है भत्ता जो है बढ़ा दिया गया है। पिछड़ी जातियों की छात्राओं के लिए एक करोड़ नब्बे लाख छात्रवृत्ति का भी प्रावधान है। 2025 तक राज्य को सर्वश्रेष्ठ बनाने की दिशा में भी काम किया जा रहा है, ये हमारे बजट का उद्देश्य है। और साथ ही कुछ और भी हैं, जी ट्वेंटी के लिए सौ करोड़ का प्रावधान मैंने आपको बताया। बालिका साइकिल योजना के लिए पंद्रह करोड़ का प्रावधान है, ये भी आप याद रखिएगा। उत्तराखंड का युवा जो है नौकरी करेगा नहीं बल्कि देगा, ये आपका जो है ट्रेंड में एक चल रहा था। तो स्वरोजगार योजना योजना के लिए चालीस हज़ार करोड़ रुपए का प्रावधान है। तो फ्रेंड्स ये रहा आपके पास पूरे उत्तराखंड बजट का निचोड़ जो कि मैंने आपको समझा दिया है इस वीडियो में। आई होप आपको उत्तराखंड बजट से सारे जो तथ्य हैं, फैक्ट हैं, सब क्लियर हो गए होंगे। अगर इसके बावजूद भी आपको कोई क्वेश्चन ऐसा लगता है जो आपको समझ में नहीं आया या फिर कोई नया क्वेश्चन जो कि मुझसे छूट रहा हो तो वो आप मुझे कमेंट में बताना। आई होप आपके लिए इस तरह की वीडियोस हेल्पफुल हो रही होंगी। अब आपको बताना है कि जो आपका जो नेक्स्ट टॉपिक रखना है वो किस चीज़ पर मुझे नोट्स तैयार करना है, वो आप मुझे कॉमेंट में बताइएगा। तब तक के लिए अगर वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।